Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो यहाँ पे हम nitin sangwan sir के जो notes थे india after independence के, उसे कंटिन्यू करते हुए आज आपके सामने इसका LECTURE 19 प्रेजेंट करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। अब देखिए यहाँ पे जो टॉपिक डिस्कस करेंगे हम स्टोरी को कंटिन्यू करते हुए, वो देखिए प्रॉब्लम्स क्या थी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के साथ में। देखिए नॉर्थ ईस्ट में क्या चल रहा था कि कुछ जो रीजनल एस्पिरेशंस थी, रीजन वाइज अगर चीज़ें देखें तो बिल्कुल ऊपर पहुंच चुकी थी और ये टर्निंग पॉइंट रहा 1980s में। ये जो नया अब रीजन था इसमें कुछ सात स्टेट्स आ गई थी नॉर्थ ईस्ट के अंदर। अब जो है वो सात स्टेट्स आ गई थी और इन्हें आप सेवन सिस्टर्स भी कहते हो, काफ़ी फेमस है, सेवन सिस्टर्स कहते हैं। और एक आप जानते हो एक छोटा सा कॉरिडोर, एक छोटा सा कॉरिडोर बेचारा सिर्फ 22 किलोमीटर का है जो बाकी सारे भारत से इस एरिया को कनेक्ट करता है, ठीक है। तो भाई ये भी था कि भाई भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था ये हिस्सा और इससे इतनी कनेक्टिविटी बनाए रखना, यहाँ के लोगों तक अपना कांटेक्ट रखना, यहाँ के लोग अपने आप को भारत का हिस्सा माने, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रही थी, ठीक है। देखिए त्रिपुरा, उसके साथ मणिपुर और खासी हिल्स जो मेघालय के थे, ये अर्सवाइज प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे जिनको मर्ज कर दिया गया था इंडिया के साथ में इंडिपेंडेंस के बाद, आज़ादी के बाद। और जो पूरे ही रीजन था नॉर्थ ईस्ट का, ये आप कह सकते हो वे पॉलिटिकल रीऑर्गेनाइजेशन से गुजरा था। फिर से इसमें कुछ बदलाव हुए थे। इसमें कि नागालैंड की जो स्टेट है उसे 1960 में बनाया गया था, मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा को 1972 में बनाया गया था, वाइल अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम को जो है सेपरेट स्टेट 1986 में बनाया गया था। अब देखिए जब भारत का विभाजन हुआ था पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान अलग हुआ था भारत से 1947 में, तो इससे क्या हुआ था कि नॉर्थ ईस्ट एक लैंड लॉक्ड रीजन बन के रह गया। क्योंकि पहले क्या था भैया, देखो ये भी हिस्सा हमारे पास था, ये भी हिस्सा हमारे पास था, लेकिन यहाँ पे क्या था, जब ये हमारे पास था तो ये पूरा हिस्सा हमारा ही था। तो यहाँ से नॉर्थ ईस्ट से बड़े ही तरीके था, ये पानी वानी के लिए रास्ता था। लेकिन अब यहाँ पे कुछ ऐसे एरियाज आ गए थे जो यहाँ पे दूसरी स्टेट आ गई है और ऊपर भी यहाँ पे ऊपर से भी मान लीजिए चाइना वाइना है, नीचे से भी जो है वो ऊपर भूटान वूटान सब कुछ पड़ रहा है, और नीचे से अगर हम बात करें तो यहाँ पे पानी यहाँ पे, तो इन स्टेट्स के पास पानी आएगा। तो कुछ ऐसी स्टेट्स आ गई थी जो लैंड लॉक बन के रह गई थी, ठीक है। मतलब लैंड लॉक वो स्टेट्स वो जगह होती है जहाँ पे चारों तरफ से ज़मीन होती है, कहीं पे पानी नहीं होता, ठीक है। इतनी बात समझ गए। तो इससे क्या हुआ कि वहाँ की इकोनॉमी को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुआ और जो बाकी सारे इंडिया से आप देख रहे हैं इससे ज़रा सा, बिल्कुल ज़रा सा रास्ता है बाकी सारे इंडिया को जोड़, जोड़ने का, तो इसकी वजह से ये काफ़ी कट ऑफ हो गया बाकी सारे इंडिया से, रेस्ट ऑफ द इंडिया से। रीजन बहुत नेग्लेक्ट रहा, डेवलपमेंट इसमें अच्छा खासा नहीं आ पाया। इसकी अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो वो भी बहुत ही अलग, बिल्कुल इंसुलेट रही बाकी सारी इंडिया से।
और सेम टाइम ज़्यादातर जो स्टेट्स की इस रीजन की थी वो बहुत सारा उसमें डेमोक्रेटिव सॉरी डेमोग्राफिक चेंजेस देखने को मिले। क्यों? क्योंकि बहुत सारे माइग्रेंट्स, बहुत सारे बाहर से माइग्रेंट्स बाहर भाग के आने लगे आसपास की स्टेट से, आसपास के स्टेट से सब भाग भाग के भाग भाग के यहाँ घुसने लग गए, अलग अलग की कंट्रीज से घुसने लग गए। तो यहाँ पे भी अब डेमोग्राफी क्या है, मान लीजिए यहाँ पे कुछ लोग रह रहे हैं, अब बाहर से अगर और लोग आने लग जाएंगे तो यहाँ की जो जो जिस तरह के लोग रह रहे हैं उनकी डेमोग्राफी को चेंज करेंगे ना, वो वहाँ वहाँ का कल्चर लेकर आएंगे, तो ये चीज़ें बदलाव होने लग गई। अब देखिए जो असम में रहने वाले लोग थे वो ऐसा फील कर रहे थे कि उनको बर्बाद किया जा रहा है, उनके वो एक तरह से रॉबरी हो रही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही बड़ा जो है अमाउंट में मिनरल्स थे, ऑयल और फॉरेस्ट के रिजर्व्स थे, और ये सारे के सारे सेंटर और आउटसाइडर्स के द्वारा जो है वो यूज़ करे जा रहे थे, बट बहुत ही कम शेयर इस स्टेट को दिया जा रहा था। अब इतना ये रीजन अलग हो गया था, आइसोलेट हो गया था कि भैया इसका जो कॉम्प्लेक्स सोशल कैरेक्टर था, इसकी बैकवर्डनेस जो थी, इसका जो पिछड़ापन था, अगर आप देखें बाकी सारे भारत से, बाकी सारे कंट्री से, तो बहुत ही ज़्यादा जो है ये पीछे रह गया था। और इसकी वजह से क्या हुआ कि अलग-अलग स्टेट से डिमांड उठने लगी नॉर्थ ईस्ट की कि भैया हमें ये चाहिए, हमें ये चाहिए। तो मतलब कुछ अलग-अलग तरीके की अलग-अलग सेट ऑफ डिमांड उठने लगी नॉर्थ ईस्ट की अलग-अलग स्टेट्स के द्वारा। अब इतने बड़े लेवल पे इंटरनेशनल बॉर्डर और इतना कम कम्युनिकेशन हमारे नॉर्थ ईस्ट के साथ में बाकी सारे इंडिया का होना, इसकी वजह से क्या हुआ कि बहुत ही भाई पॉलिटिक्स का यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होने लग गई। क्योंकि देखिए हमारा कनेक्शन इससे बहुत कम है और इसके कितने इंटरनेशनल बॉर्डर है, एक तो यहाँ पे ईस्ट पाकिस्तान उस समय, आज का तो बांग्लादेश है, उससे मिल रहा है, भूटान से मिल रहा है, चाइना से मिल रहा है, सबसे ही मिला चला जा रहा है। तो समझ रहे ना कि किस तरीके से चीज़ें हम मैनेज करेंगे, किस तरीके से जो है देखेंगे। और यहाँ पे इससे पॉलिटिक्स में भी इस साइड की थोड़ी सी कमी होने लग गई थी। ठीक है, प्रॉब्लम जो कि आसाम में थी वो और ज़्यादा दिक्कत देने लग गई 1971 के बाद, इसकी वॉर जो हुई थी इसके बाद, जिसकी वजह से बहुत सारे रिफ्यूजीज जो है आ गए आसाम में। वो धीमे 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 वहाँ पे परमानेंटली रहने लग गए, परमानेंट रेजिडेंट बन गए और यहाँ पे उनको वोटर वोटर कार्ड्स वगैरह इशू कर दिया गया, राशन कार्ड वगैरह इशू कर दिया गया। अभी आपने देखा ना एनआरसी वगैरह हुई है, ये सब प्रॉब्लम्स के चलते ही हुई है, क्योंकि वहाँ के लोग काफ़ी टाइम से डिमांड कर रहे थे कि हमसे ज़्यादा तो यहाँ बाहर वाले रह रहे हैं, समझ रहे। अब तीन इश्यूज अगर मैं आपको बताऊं तो तीन इश्यूज जो हैं वो यहाँ पे इन्होंने इस जो पॉलिटिक्स थी नॉर्थ ईस्ट की इस पर डोमिनेट कर रखा था। एक था ऑटोनॉमी की डिमांड कि हमको आज़ादी दे दो, दूसरा था मूवमेंट्स फॉर सक्सेशन, ठीक है भैया कि हम यहाँ पे हम गद्दी ले लेंगे, और तीसरा था ऑपोजिशन टू आउटसाइडर्स, इतने लोग यहाँ पे घुस गए थे कि उन लोगों से यहाँ के लोग जो रहने वाले थे वो चिढ़ने लगे थे, तो ऑपोजिशन टू आउटसाइडर्स। अब देखिए मेन मामला आपको बताऊं क्या थे कि सही कई सारे जो इनिशिएटिव्स लिए गए थे, इनका जो पहला ऑटोनॉमी वाला इशू था, है ना, आज़ादी चाहिए वाला, नाइनटीन सेवेंटीज़ में जो शुरुआत हुई थी, इसी की वजह से ही आगे जो है बहुत डेवलपमेंट हुआ है सेकेंड और थर्ड इशू का, समझ रहे हैं? ये नाइनटीन एटीज़ तक आते आते बवाल बढ़ा है। अब देखिए कि करके आपको समझाती हूँ। सबसे पहला क्या है, डिमांड्स फॉर ऑटोनॉमी। ये क्या है, देखिए एट इंडिपेंडेंस, आज़ादी के टाइम पे जो पूरा ही रीजन था मणिपुर को छोड़ के, मणिपुर को छोड़ के बाकी जो पूरा रीजन था मणिपुर और त्रिपुरा को छोड़ के comprise the state of Assam. अब देखिए मणिपुर और त्रिपुरा को यहाँ पे हटा दीजिए, आज़ादी के टाइम पे बाकी जितना भी रीजन था वो सारा का सारा था आसाम का, ठीक है। और डिमांड जो कि पॉलिटिकल ऑटोनॉमी की थी वो यहाँ पे शुरू हुई जब जो नॉन असमीज थे उन्हें ये बात फील हुई कि आसाम की जो सरकार है वो असमीज लैंग्वेज के उनको उनके ऊपर रही है तो ठीक है, इनके ऊपर जो है वो ज़बरदस्ती के लिए यहाँ पे इम्पोज कर रही है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ऑपोजिशन हुआ, प्रोटेस्ट होने लग गया, बवाल होने लग गया पूरी ही स्टेट के अंदर कि हम लोग भैया ये क्यों सहें, हम क्यों असमीज को अपनाएँ। ये किसने कहा, ये नॉन असमीज वालों ने कहा। देखिए लीडर्स जो थे, बहुत सारी ऐसी मेजर ट्राइबल कम्युनिटीज़ के जो लीडर्स थे वो चाहते थे कि वो आसाम से खुद को अलग कर लें, और इसके लिए यहाँ पे इन्होंने बनाई all party hill leaders conference 1960 में। कब बनाई इन्होंने, 1960 में, ठीक है, 1960 में इन्होंने बनाई। इन्होंने डिमांड करी एक ट्राइबल स्टेट को बनाया जाए जिसे आसाम से ही निकाला जाए, आसाम के एरिया से बाहर निकाल के कुछ ऐसा एरिया बनाया जाए जो कि ट्राइबल्स के लिए हो। और finally instead of one tribal state यहाँ पे सात स्टेट निकल के आ गए, सात स्टेट्स यहाँ पे टूट गए। एक इंसान तोड़ता है, आप जानते हैं, टूटता चला जाता है फिर हिस्सा। अब डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम में वक्त के हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे मेघालय को बनाया, उसके साथ मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश को, इन सबको आसाम से ही यहाँ पे इन्होंने काट काट के बना दिया। त्रिपुरा और मणिपुर आप जानते हो इनको अपग्रेड करा गया स्टेट्स में भी। और यहाँ पे जो reorganisation of the north east था ये पूरी तरह से 1972 तक कंप्लीट कर दिया गया। बट ये ख़त्म नहीं था, ये भी कोई दिक्कत का अंत नहीं था ऑटोनॉमी ऑफ डिमांड्स का इस रीजन में। असम के अंदर फॉर एग्जांपल बताऊं, कुछ कम्युनिटीज़ थी, भाई जानते हैं आप भी सुनते रहते हैं इनके बारे में, बोडोस, कार्बीज, साथ में दिमासास वगैरह, ये सब कुछ चाहती थी कि इनके लिए भी सेपरेट स्टेट हम मिल जाए, ठीक है, सब कुछ असम से बाहर निकलते रहो। ये पॉसिबल नहीं था ना कि इतना सारा छोटा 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 स्टेट बना दे, इतनी सारी छोटी बना दे, उतनी छोटी वही है उसमें भी इतनी छोटी छोटी बना दे। इसलिए कुछ प्रोविजंस आसाम के अंदर कार्बीज और दिमा जो दिमासास थे उन्हें यहाँ पे ऑटोनॉमी दी गई, दी गई अंडर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल। वाइल जो बोडोज हैं उनको रिसेंटली आप जानते हैं ऑटोनॉमस काउंसिल का जो है ग्रांट कर दिया गया एज एन ऑटोनॉमस काउंसिल के तौर पर। तो यहाँ पे रही हमारी कुछ जो है इसकी बात। उसके बाद देखिए यहाँ पे बात आती है दूसरी वाली डिमांड की, वो थी आपकी सेसेशनिस्ट मूवमेंट। ये क्या था समझते हैं। इंडिपेंडेंस के बाद ही, आज़ादी के बाद ही मीजो हिल्स का जो एरिया था वो उसे ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के तौर पे बना दिया गया था आसाम के भीतर ही, ठीक है, आसाम के अंदर ही। कुछ मीजोस ये बात मानते थे कि ये कभी भी ब्रिटिश इंडिया का पार्ट नहीं थे एंड इसलिए इनको जो है इंडियन यूनियन में नहीं जुड़ना चाहिए। कुछ का क्या मानना था कि कुछ मीजोस कहते थे कि हम कभी भी ब्रिटिश इंडिया का पार्ट रहे नहीं हैं तो आप हमें इंडियन यूनियन में क्यों जोड़ रहे हैं, आप इंडियन यूनियन में मत जोड़िए।
बट जो ये मूवमेंट था सेसेशन का, ये यहाँ पे और पॉपुलर हो गया जब आसाम की सरकार फेल हो गई, अच्छी तरीके से ये रिस्पॉन्स नहीं कर पाई। जो फेमीन आया था, इतना बड़ा फेमीन आया था मीजो हिल्स में 1959 में उस वक्त, ठीक है। तो ये और तेज यहाँ पे आग पकड़ ली इस मूवमेंट ने। अब मीजोस का गुस्सा जो है इसकी वजह से यहाँ पे जानते हैं अब मीजो नेशनल फ्रंट बना, M N F, Mizo national front बन के तैयार हुआ। उसके लीडरशिप किसकी थी उनके, उसके अंदर लाल देंगा की। अब 1966 में बात आगे बढ़ी और जो यही मीजो नेशनल फ्रंट था इसने यहाँ पे आर्म्ड कैंपेन शुरू कर दिया, हथियार उठा लिया कि अब हमको तो भैया चाहिए आज़ादी। और इन्होंने यहाँ पे 20 सालों तक के लिए लड़ाई लड़ते रहे मीजो इंसर्जेंट्स के बीच में और इंडियन आर्मी के बीच में बहुत ज़्यादा होती रही यहाँ पे लड़ाई। अब जो मीजो नेशनल फ्रंट था ये गुरिल्ला वॉर लेकर इसने लड़ा है ना, यहाँ बहुत तगड़ी लड़ाई लड़ी गई, ठीक है। और सपोर्ट भी इसको, अब जानते हैं दुश्मन को दुश्मन दोस्त, इसे यहाँ पे पाकिस्तानी सरकार ने बहुत सपोर्ट करा। इन, इनको अपने ईस्ट पाकिस्तान का जो एरिया था यहाँ पे इनको इन्होंने शेल्टर प्रोवाइड करा कि आइए हमारे छुप जाइए, इंडिया पे अटैक करिएगा। और इसलिए इंडिया की सिक्योरिटी फोर्सेज ने काउंटर करा इसे with series of repressive measure. बहुत हम लोगों ने भी बहुत इनको झिकाया है, खूब कदम उठाए ऐसे जो उनको दबाया है, ठीक है। और ये of which the common people were the victims. अब दिक्कत क्या हुई जब इंडियन आर्मी ने भैया ऑब्वियस सी बात है इनको दबाने के लिए कुछ कदम उठाए, उन्होंने भी रिवर्ट किया, तो इसमें कुछ इनोसेंट लोग, कुछ कॉमन आदमी भी फंस गया भैया, क्योंकि आसपास तो वो भी रह रहा है। एक वक्त ऐसा आया इवन एयरफोर्स को भी यूज़ करना पड़ गया था और ये सारे मेजर्स की वजह से और गुस्सा बढ़ गया और एलिनेशन बढ़ गया लोगों के बीच में कि अरे सब लोग बाहर से आ रहे हैं और हमारे पीछे पड़े जा रहे हैं। आखिरी में क्या हुआ, एंड में हुआ भाई जब at the end of two decades, बीस सालों के करीब बाद जो इंसर्जेंसी चलती रही थी, उसके बाद सब इंसान समझ लो एवरी वन वॉज लूजर, सब भरंटे थे, कोई यहाँ पर जीता नहीं था। यहाँ पे जो है this is where maturity of the political leadership at both ends made a difference. यहाँ पे ही अगर आप बात करें कि दोनों ही एंड पे अगर हम मेच्योरिटी देखें पॉलिटिकल लीडर्स थी तो ये डिफरेंस रखती है। लाल देंगा जो है वो फिर से एग्जाइल से आए, पाकिस्तान में छुपे थे ना, पाकिस्तान से वापस आए और उन्होंने यहाँ पे नेगोशिएशन करना शुरू कर दिया भारत की सरकार के साथ में। देखिए पाकिस्तान तो बड़ा सपोर्ट कर रहा था, लेकिन अब यहाँ पे बाहर आए और उन्होंने यहाँ पे भारत की सरकार के साथ में जो है वो शुरू कर दिया नेगोशिएशन करना। अब ये बात कुछ 1986 की है कि एक पीस एग्रीमेंट को यहाँ पे साइन करा गया था राजीव गांधी के साथ में और लाल देंगा के साथ में, ठीक है। राजीव गांधी और लाल देंगा के बीच में एक पीस एग्रीमेंट को 1986 में यहाँ पे साइन करा गया और इस एग्रीमेंट के हिसाब से, है ना, इस अकॉर्ड के हिसाब से जो मिजोरम है उसे यहाँ पे पूरी तरीके से फुल फ्लेज स्टेटहुड का स्टेटस दे दिया जाएगा, उसमें कुछ स्पेशल पावर्स भी उनको दी जाएंगी। साथ में जो मिजो नेशनल फ्रंट है उन्होंने जो है अग्री कर लिया कि हम यहाँ पे अभी जो स्ट्रगल है, सेसेशनल स्ट्रगल, इसे हम यहाँ पे ख़त्म कर देंगे, बंद कर देंगे। लालदेका को यहाँ पे इसका चीफ मिनिस्टर बना दिया गया इस नए मिजोरम का। और ये अकॉर्ड ने प्रूव करा एक टर्निंग पॉइंट, एक हिस्ट्री में हमारे लिए बहुत बदलाव रहा मिजोरम को स्टेट यहाँ पे हुड देने के लिए। और आज अगर हम देखें तो Mizoram one of the most peaceful places है, इतनी शांति इस रीजन में, और आप कहो कि अच्छा खासा डेवलपमेंट भी है, अच्छी खासी लिटरेसी भी है, लोग पढ़े लिखे भी हैं इसके अंदर आज की डेट में। अभी सेम स्टोरी है नागालैंड की भी है, है ना, मिजोरम की जैसी ही, लेकिन यहाँ पे ये सब बहुत पहले ही शुरू हो गया था वहाँ पे तो खैर। और अभी तक आप देखते हो कि हैप्पी एंडिंग हो नहीं पाई है, वहाँ तो कुछ ना कुछ बवाल होता रहता है, ग्रेटर नागालैंड चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, है ना। तो ये लीड करा जा रहा था बाय अगामी जम्फू फीजो, एक सेक्शन नागास का, जिसने अपने आप को इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी थी कि हम आज़ाद हैं इंडिया से, ठीक है। बहुत ही पहले की बात है, 1951 की बात है। फीजो जो है इन्होंने बहुत सारे नेगोशिएशन सेटलमेंट वगैरह को यहाँ टर्न डाउन करा और नागा नेशनल काउंसिल को लॉन्च, नागा नेशनल काउंसिल ने लॉन्च करा एक आर्म्ड स्ट्रगल सोवरेनिटी के लिए नागास की, कि नागास को यहाँ पे आज़ादी दे दो, हमें नागास के लिए सब कुछ अलग चाहिए। अब बहुत सारी इंसर्जेंसी होती रही, है ना, लेकिन उसमें से कुछ सेक्शन ऑफ नागास जो हैं उन्होंने एक एग्रीमेंट खैर साइन कर लिया था सरकार के साथ में, भारत की सरकार के साथ में, बट इसे कुछ दूसरे जो बवालिया लोग थे उन्होंने एक्सेप्ट भी नहीं करा था। प्रॉब्लम नागालैंड की देखें तो आज तक इसका सोल्यूशन नहीं निकल पाया है, कुछ ना कुछ लगी हुई है। और तीसरी प्रॉब्लम क्या थी, मूवमेंट्स अगेंस्ट आउटसाइडर्स। अब जानते हैं सब कुछ आउटसाइडर्स के अगेंस्ट इन लोगों ने बहुत गुस्सा भरा हुआ था इन लोगों के मन में, क्योंकि ये सारे आउटसाइडर्स आ रहे थे और आके जो है इनकी जगह तो खैर ये तो है हड़प ले रहे थे, तो दिक्कत थी। अब देखिए यहाँ पे क्या था कि आसाम मूवमेंट ये आपका 1979 से लेके 1985 तक के लिए चलता रहा, है ना। ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ऐसे मूवमेंट्स का अगेंस्ट आउटसाइडर, जो कि आउटसाइडर के खिलाफ ये मूवमेंट लाया गया था। आसामीज को ये बात शक था कि भैया यहाँ इतने ज़्यादा लेवल पे जो इलीगल लोग भैया यहाँ से भाग भाग के घुसे आ रहे हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर, तो इतने ऊपर से आ रहे हैं, नीचे से आ रहे हैं, हर तरफ से आ रहे हैं, आ, तो अगर इतने बड़े लेवल पर ऐसे इलीगल माइग्रेंट्स आएंगे, घुस घुस के आएंगे, है ना, इलीगल बंगाल, बंगाली मुस्लिम्स आने लगेंगे जो कि बांग्लादेश से आ रहे हैं और सेटल होते रहेंगे, तो यहाँ पे क्या होगा भाई, हम लोग को की सारी अपॉर्चुनिटी कहाँ चली जाएंगी, हम लोग को क्या मिलेगा। साथ में यहाँ पे इतने बड़े लेवल पे गरीबी थी, अनएम्प्लॉयमेंट था आसाम के अंदर, भैया इतने नेचुरल रिसोर्सेज होते के बावजूद, इतने नेचुरल रिसोर्सेज हमारे यहाँ इतना अच्छा आसाम के अंदर ऑयल था, इतना अच्छा टी, इतना अच्छा कोल होने के बावजूद इतनी गरीबी होना, इतना अनएम्प्लॉयमेंट होना, वहाँ के लोगों को ऑलरेडी ये झिका रहा था। ये बात फील कर रहे थे कि ये सारे के सारे जो लोग आ रहे हैं वो सारा का सारा यहाँ से सामान ले जाएंगे और इसमें कोई भी बेनिफिट यहाँ के लोगों को वो देंगे ही नहीं और हम लोग हो जाएंगे बर्बाद, भाई कोई भी सोचेगा। खैर बात 1979 की है जब ऑल आसाम स्टूडेंट्स यूनियन, जिसे हम लोग ए ए एस यू, ये यहाँ पे देखिए ए ए एस यू।
अब ये जो स्टूडेंट का ग्रुप था ना बच्चों, ये किसी भी पार्टी से एफिलिएटेड नहीं था। इस ग्रुप ने यहाँ पे एंटी फॉरेनर मूवमेंट शुरू कर दिया कि जितने लोग यहाँ घुस रहे हैं इनके खिलाफ मूवमेंट इस ग्रुप में शुरू कर दिया। मूवमेंट क्या चाह रहा था? चाह रहा था कि जितने भी आउटसाइडर घुसे हैं स्टेट के अंदर 1951 के बाद, 1951 के बाद इनको वापस से भेज दिया जाए। Eventually after 6 years of turmoil Rajiv Gandhi led government ने यहाँ पे नेगोशिएशन करी इसी ए ए एस यू के, के लीडर्स के साथ में, और क्या हुआ, एक अकॉर्ड यहाँ पे साइन हुआ बच्चों, प्यारे बच्चों, 1985 में। और इस अग्रीमेंट के हिसाब से जो फॉरेनर्स जो आए थे आसाम के अंदर ड्यूरिंग या फिर आफ्टर बांग्लादेश वॉर, मतलब बांग्लादेश वॉर के टाइम पे या फिर बांग्लादेश वॉर के बाद, और since were to be identified and deported, इनको आइडेंटिफाई करके वापस से भेजने की बात करी गई। अब ये मूवमेंट कंप्लीट हो गया। ए एस यू और साथ में असोम गान संग्राम परिषद ने अपने आप को ऑर्गेनाइज करा as a regional political party के तौर पे, अपना नाम रखा असोम गान परिषद ए जी पी। और ये पावर में भी आ गई 1985 में, है ना। प्रॉमिस ये था इनका कि हम जो भी फॉरेन नेशनल प्रॉब्लम होती है उसे सॉल्व करेंगे, हर पार्टी का अपना एक मैनिफेस्टो होता है, और यहाँ पे बिल्ड करेंगे एक गोल्डन आसाम, ठीक है। आसाम अकॉर्ड जो है ये यहाँ पे शांति लेकर आया, है ना, और साथ में जो चैलेंज फेस कर रहे थे वहाँ पॉलिटिक्स आसाम की, वो थोड़ी सी जो है चेंज हुई। और बट ये जो प्रॉब्लम्स थी ना इमिग्रेशन की, ये नहीं ख़त्म हुई। लोग यहाँ पे घुसते ही रहते हैं, कहीं से कुछ होता है चले आते हैं, कभी कोई इशू कभी वो इशू, है ना, कभी कोई इशू। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो हमें आज भी देखने को वहाँ पे मिलती हैं। अब इसी के साथ हमारा ये पार्ट होता है complete. So if you like the video, please like the video, share it with your friends, subscribe your channel sirf IAS, and if you want to follow me on any other social media platform, link is in the description. Along with this, if you want to watch these videos on Facebook, just like the page sirf IAS and watch these videos there. And if you want to support me in my work and enjoy the various perks, just press the join button and enjoy the various perks also. Thank you so much. Have a wonderful day. Take care.